हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel DK PathShala में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, आज वीडियो में बात करने वाले हैं जो वीडियो का री एग्जाम होने वाला है उसके बारे में, री एग्जाम 2018। क्योंकि दोस्तों पता होगा इसमें धांधली हुई थी एग्जाम में, इसलिए इस भर्ती को आपको रद्द कर दिया गया था। और दोस्तों विज्ञापन जो निकला था वो मई 2018 में निकला था, यानी कि मई 2018 में। तो दोस्तों सोच सकते हो उस समय से अब तक बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने वीडियो का एग्जाम दिया होगा, उनका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो चुका होगा। तो दोस्तों वो बच्चे आपका एग्जाम नहीं देने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों बता दूं, देखिए अगर आपके पास 25 जून 2018 तक अगर आपके पास ट्रिपल सी या इसके इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट नहीं था तो आपको इस एग्जाम बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जब आपका डीबी होगा यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो उस समय आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों देखिए अगर मान लो आपका पैट 2022 का एग्जाम अच्छा नहीं हुआ है और साथ ही आपका लेखपाल का एग्जाम अच्छा नहीं हुआ, यानी उसमें सिलेक्शन होने का चांस आपका नहीं है, तो दोस्तों ये भर्ती बहुत ही अच्छा मौका है आपके पास अगर आपने फॉर्म भरा होगा वीडियो री एग्जाम का। क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए कंपटीशन में बहुत कम कंपटीशन आपका रहने वाला है। क्यों रहने वाला है उसके बारे में आगे विस्तार से बताऊंगा आपको, क्योंकि पता होगा उस समय जो आप फॉर्म भरे गए थे उसमें साढ़े चौदह लाख बच्चों ने आपका फॉर्म भरा था वीडियो का, जिसमें से कि लगभग साढ़े नौ लाख बच्चों ने आपका एग्जाम दिया था। तो दोस्तों अगर बात की जाए 2022 में जो 2023 में आपका एग्जाम होने वाला है, तो ये मान लीजिए मुश्किल से आपका एक लाख बच्चों पे आपका कंपटीशन होने वाला है वीडियो भर्ती में। क्यों होने वाला है दोस्तों पूरा मैं बताऊंगा आपको विस्तार से। वैसे दोस्तों आपने देखा होगा कितनी भर्ती आपकी निकलती है यूपी में, कोई भी आपका स्टेट लेवल देख लो, ठीक है, बहुत ही कम वैकेंसी आपकी निकलती है। खासकर धीरे धीरे सरकारी नौकरी जो आपकी बहुत कम होती जा रही है। तो अगर आप जॉब लेना चाहते हो तो बहुत सुनहरा मौका आप आपके पास है। लगभग आप ये मांग चलिए कि लगभग अभी आपके पास तीन महीने का समय बचा हुआ है वीडियो एग्जाम की तैयारी करने के लिए, क्योंकि जो आपका वीडियो के एग्जाम है पहले बताया आपको कि जनवरी के लास्ट में कराने की प्लानिंग चल रही है इस समय आयोग की। अब देखिए उस समय हो पाता नहीं हो पाता तो बाद में से पता चलेगा, लेकिन मैं दिवाली के बाद आपको कंफर्म का बता दूंगा कि एग्जाम आपका कब होने वाला है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों कौन कौन सी भर्ती देखिए आपको कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों सबसे पहले भर्ती आपकी आती है UP triple S C junior assistant दो हज़ार सोलह वाली, जिसमें आपको पाँच सौ अड़तालीस पद थे। इसका दोस्तों जो फाइनल रिजल्ट है वो आपका आ चुका है, लेकिन अभी तक आपकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है, ज्वाइनिंग नहीं हुई है। और बात करें UP triple S C junior assistant दो हज़ार उन्नीस की, तो इसमें चौदह सौ पद थे। इसका भी फाइनल रिजल्ट आपका आ चुका है, जो कि आपका तीन अक्टूबर रिजल्ट आया था इसका फाइनल, लेकिन इसमें भी अभी आपकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। और दोस्तों पूरी संभावना है कि इन दोनों की जो ज्वाइनिंग है वो आपकी नवंबर के आसपास, नवंबर के लास्ट तक आपकी करा दी जाए। तो यानी जिन बच्चों को आपका इसमें सिलेक्शन हो चुका हो जाएगा तो उसमें चांस है देखिए नाइन्टी परसेंट बच्चे आपके ऐसे होंगे जिन्होंने जे एस दो हज़ार सोलह और जूनियर असिस्टेंट दो हज़ार उन्नीस का फॉर्म भरा होगा और साथ ही वीडियो का फॉर्म भी भरा होगा। अगर उनका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा तो फिर वो वीडियो का एग्जाम देने नहीं जाएंगे। तो देखिए कुछ कंपटीशन तो आपका यहाँ पर कम हो गया।
फिर है आपका यूपी ट्रिपल सी जेई दो हज़ार सोलह और जेई दो हज़ार अठारह, जिसमें चार सौ नवासी और चौदह सत्तर आपकी वैकेंसी थी। अब दोस्तों अगर हम इस भर्ती की बात की जाए तो दोस्तों इन सब का, इन दोनों का एग्जाम तो हो चुके हैं, लेकिन जो फाइनल रिजल्ट है वो आपका आना बाकी है, फाइनल रिजल्ट आना दोनों का। और पूरी संभावना देखिए जब तक आपका वीडियो का एग्जाम होगा उस समय तो दोनों का फाइनल रिजल्ट जो आपका जारी कर दिया जाएगा। दिसंबर जनवरी के आसपास में दोनों का आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो जिनका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा तो वो बच्चे भी आपका वीडियो का एग्जाम नहीं देंगे। फिर है दोस्तों आपकी लोअर पीछे दो हज़ार उन्नीस वाली जो भर्ती है, जिसका कि अभी फाइनल रिजल्ट आना बाकी है और संभावना यही कि नवंबर के लास्ट तक आपका रिजल्ट जो है, नवंबर के लास्ट तक रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा लोअर पीसीएस का। तो जो बच्चे आपके लोअर पीसीएस में सिलेक्शन हो जाएगा और साथ ही वीडियो का फॉर्म भरा होगा तो वो भी आपका एग्जाम नहीं देंगे। फिर है दोस्तों आपकी लेखपाल भर्ती दो हज़ार बाईस वाली, जिसमें आपकी आठ हज़ार पचासी वैकेंसी थी, ठीक है। अगर मान लो वो बच्चे आपको तैयारी कर रहे हैं चार पाँच साल से, तो उन्होंने वीडियो का फॉर्म जो डेफिनेटली भरा होगा, तो इसमें अगर सिलेक्शन हो जाएगा तो वो वीडियो का एग्जाम नहीं देंगे। लेकिन दोस्तों संभावना ये देखिए जब तक आपका फाइनल रिजल्ट आएगा लेखपाल का, ये आपका लेट होगा, लेकिन जो अब रिजल्ट आएगा उस समय तक आपका वीडियो एग्जाम हो जाएगा, ठीक है, जनवरी लास्ट तक। तो दोस्तों हो सकता है वो बच्चे आपका वीडियो का एग्जाम देने तो जाएँ, लेकिन जिनका लेखपाल में सिलेक्शन हो जाएगा फिर वो उनका जो डीबी होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसमें वो लोग नहीं बैठेंगे, तो वहाँ भी आपका कंपटीशन कम हो जाएगा। और एक भर्ती थी दोस्तों आपके ए एन एम दो हज़ार इक्कीस वाली जो आई थी पैट के थ्रू, तो उसमें भी नौ हज़ार से ऊपर लगभग नौ हज़ार दो सौ के आसपास भर्ती थी आपकी महिलाओं के के लिए थी, लेकिन केवल वो, तो जिन महिलाओं को उसमें सिलेक्शन हो चुका है वो भी आपका वीडियो का एग्जाम नहीं देंगी अगर उन्होंने वीडियो का फॉर्म भरा होगा तो। अगला दोस्तों आपका एक भर्ती आपकी आई थी दो हज़ार अठारह में ही युवा विकास दल अधिकारी की, ठीक है, उसमें छः सौ चौरानवे पोस्ट थी, वो आपकी दो हज़ार बीस में भर्ती जो आपकी कंप्लीट हुई है, तो ये बच्चे भी आपका वीडियो का एग्जाम नहीं देंगे। फिर है आपका यूपी ट्रिपल फॉरेस्ट गार्ड दो हज़ार उन्नीस वाली, जिसमें छः सौ पचपन वैकेंसी थी, इसका दोस्तों एग्जाम हो चुका है, लेकिन अभी तक फाइनल रिजल्ट आपका नहीं आया है। और जब तक आपका वीडियो का एग्जाम होगा, हो सकता है उस समय तक आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो इसका घोषित कर दिया जाए, ठीक है। फिर है आपका UP triple C L D U T A S I वाली जो भर्ती थी, इसका भी पता वो रिजल्ट आपका आ चुका है, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इसका होने वाला है, तो इसमें जो बच्चे सिलेक्शन हो जाएगा तो वो बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देंगे वीडियो वाला। फिर है दोस्तों एक आपको याद होगा एक भर्ती आपकी दो अठारह में आई थी यूपी पुलिस कांस्टेबल की, जिसमें इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वैकेंसी थी। अब देखिए इन बच्चों ने जो सिलेक्शन हो गया होगा, इन्होंने वीडियो का फॉर्म भरा होगा उस समय, तो ये बच्चे आपके डेफिनेटली एग्जाम नहीं देंगे वीडियो वाला, क्योंकि उसके बाद उन्होंने पढ़ाई करना अपना छोड़ दिया होगा, ठीक है। फिर आपका यूपीएसआई दो हज़ार सोलह, जो कि भर्ती आपकी दो हज़ार बीस के आसपास में उन्नीस में कंप्लीट हुई थी, जिसमें बत्तीस सौ सात वैकेंसी थी, तो ये बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देंगे। फिर यूपीएसआई दो हज़ार इक्कीस वाली, जिसमें नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस वैकेंसी थी, ये भी दोस्तों बहुत जल्दी आपके एक दो महीने में वैकेंसी आपकी कंप्लीट होने वाली है, तो ये बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देने वाले हैं। फिर है आपका यूपीपी एएसआई भर्ती दो हज़ार इक्कीस, जिसकी टाइपिंग अभी हाल ही में हुई थी, जिसमें तेरह सौ उनतीस वैकेंसी है, ये भी आपकी कंप्लीट हो जाएगी वीडियो के एग्जाम तक।
और इसके बाद दोस्तों बात की जाए तो कुछ बच्चे आपके ऐसे भी हैं, मेरी जान पहचान में भी हैं कि जिनका यूपी पीसीएस में हो चुका है तो वो वीडियो का एग्जाम नहीं देंगे, क्योंकि पता होगा उस समय के बाद आपको दो हज़ार अठारह कंप्लीट हो गया, उन्नीस कंप्लीट हो गया, बीस कंप्लीट हो गया और साथ ही आपका जो इक्कीस का था पीसीएस वो भी आपका कंप्लीट हो चुका है। अभी कल परसों में इसका रिजल्ट आपका जारी किया गया है। फिर है दोस्तों यूपी आर ओ आर ओ, जिसमें दो हज़ार सोलह का पता होगा री एग्जाम आपका हुआ था, तो वीडियो एग्जाम के बाद आपका री एग्जाम हुआ है, तो ये बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देंगे। और साथ ही दो हज़ार इक्कीस वाला बहुत जल्दी भर्ती आपकी एक दो महीने में कंप्लीट होने वाली है आर ओ आर ओ की, तो ये बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देने वाले हैं। फिर दोस्तों बात, बात करें हम R R B N T P C दो हज़ार उन्नीस की, जिसमें आपकी पैंतीस हज़ार दो सौ सात वैकेंसी आपकी है। तो संभावना दोस्तों यही है जिसमें आपका लेवल सिक्स और लेवल फाइव तो जो वीडियो का एग्जाम होगा उस समय तक ये आपकी भर्ती कंप्लीट हो जाएगी, और जो बचा होगा लेवल थ्री या टू तो उसकी भर्ती जो वीडियो का रिजल्ट आएगा उससे पहले कंप्लीट आपकी हो जाएगी, तो वो बच्चे भी आपका एग्जाम छोड़ देंगे। फिर है आपका R R C group D दो हज़ार अठारह, जिसमें बासठ हज़ार बासठ हज़ार नौ सौ सात वैकेंसी थी, तो वो बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देने वाले वीडियो का, क्योंकि अब तो देखा जाए तो तीस पैंतीस हज़ार से ऊपर उनकी सैलरी आपकी हो चुकी होगी, ठीक है, तो वो बच्चे आपका एग्जाम नहीं देंगे। फिर है आपका R R C group D दो हज़ार उन्नीस वाला, जिसमें एक लाख से ऊपर वैकेंसी है, तो ये भर्ती दोस्तों जब तक वीडियो का आपका फाइनल रिजल्ट आएगा, डी होगा, उस समय तो संभावना है कि ये भर्ती भी आपकी कंप्लीट हो जाए। तो इसमें से कुछ बच्चे आपका एग्जाम छोड़ सकते हैं वीडियो का, जिनका आपका ग्रुप डी का एग्जाम अच्छा हुआ होगा। फिर दोस्तों एक भर्ती थी आपका R R B A L P दो हज़ार अठारह वाली, यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट की, जिसमें आपकी छब्बीस हज़ार वैकेंसी थी आसपास में, तो ये बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देंगे। क्योंकि दोस्तों आपको एक चीज़ पता होगी, जो बच्चे आप तैयारी करते हैं किसी भी एग्जाम की, जैसे खासकर यूपी के रहने वाले हैं, तो वो सारे एग्जाम के फॉर्म भरते हैं, चाहे आपका बीडीओ हो, लेखपाल हो, ठीक है, रेलवे हो, तो इतना आपका हो गया। इसके बाद दोस्तों बात करें देखिए यूपी पीसीएल की भर्ती आपकी समय आई हुई है एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की दो हज़ार बाईस वाली, जिसमें आपकी एक हज़ार तैंतीस वैकेंसी है। अभी इसका एग्जाम नहीं हुआ है, संभावना है कि नवंबर में आपका एग्जाम हो जाएगा, और जब तक आपकी वीडियो भर्ती कंप्लीट होगी उससे पहले ये भर्ती आपकी कंप्लीट कर दी जाएगी, जिसमें सैलरी भी अच्छी खासी आपकी है, ठीक है। तो इस जो इसमें सिलेक्शन हो जाएगा बच्चों का, वो भी आपका वीडियो का एग्जाम नहीं देंगे। और एक भर्ती आपकी आई थी यूपी पीसीएल की ऑफिस असिस्टेंट की स्टेनोग्राफर दो हज़ार सत्रह में, जिसमें पच्चीस सौ पद थे, पच्चीस सौ से ऊपर, ठीक है, तो वो बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देंगे। ये भर्ती भी आपकी लगभग दो हज़ार उन्नीस में कंप्लीट हुई थी। फिर दोस्तों आपको जो पता होगा दो हज़ार अठारह के बाद आपका सीजीएल का रिजल्ट भी आया है, एसएससी का, एसएससी सीएचएसएल हो गया, एमटीएस हो गया, इनमें जिन बच्चों का सिलेक्शन हो जाएगा या कुछ अभी रिजल्ट आने बाकी हैं आपके जब तक आ जाएंगे, तो वो बच्चे भी वीडियो एग्जाम आपका नहीं देने वाले हैं, ठीक है। फिर है दोस्तों आपका IPS PO clerk, IPS RRB PO clerk, ये आपके दो हज़ार अठारह से लगा लो, दो हज़ार अठारह हो गया, उन्नीस, बीस, इक्कीस, और उस समय तक हो सकता है दो हज़ार बाईस का भी फाइनल आपका हो जाए। तो दोस्तों ये बच्चे भी आपका एग्जाम नहीं देंगे। ऐसे ही आपका S B I P O clerk के, ठीक है। फिर दोस्तों आप पता होगा आपकी पिछले साल आपकी इलाहाबाद हाई कोर्ट की भर्ती आई थी आर ओ आर ओ की, वो बच्चे सिलेक्शन हो गया, वो भी नहीं देंगे आपके, उससे पहले भी आपकी आई थी तो उसमें भी नहीं देंगे, ठीक है। फिर आपका Allahabad high court group C group D हो सकता है, ये भी आपका एग्जाम ना दें। तो इस तरह दोस्तों बहुत सारी भर्ती आपकी ऐसे और भी स्टेट के होंगे एग्जाम कि जो बच्चे आपने, जिन बच्चों ने आपका वीडियो का एग्जाम दिया है दिया था, फॉर्म भरा था, तो वो कहीं ना कहीं उनका सिलेक्शन हो चुका है। तो दोस्तों वो क्या करते हैं, अगर मान लो छोटी पोस्ट पर सिलेक्शन हुआ हो उनका ग्रुप सी में भी, तो दोस्तों फिर वो तैयारी अगर करते हैं तो वो बड़ी पोस्ट भी करते हैं, जैसे आर ओ ए आर ओ की हो गई, पी सी एस वगैरह की हो गई, स्टेट पी सी वगैरह की। तो फिर इस तरह से नहीं करते कि लेखपाल में हो जाए वीडियो की करें, ठीक है, क्योंकि ये सब पोस्ट आपकी लगभग एक ही लेवल की आपकी वैकेंसी होती है। तो दोस्तों यही आपको जानकारी देनी थी कि बहुत अच्छा मौका आपके पास है। अगर आपको वीडियो 2018 में बैठने का मौका मिलता है तो बहुत ही अच्छा मौका आपके पास नौकरी लेने का। और खासकर प्लस पॉइंट ये है कि जो बच्चे नए हैं, जिन्होंने हाल ही अभी 2-3 साल में तैयारी करना स्टार्ट किया, मान लो 2019 में किया है, 20 में किया है, 21 में किया है, 22 में किया है, तो वो बच्चे इस एग्जाम में आपका नहीं बैठ पाएंगे, ठीक है, क्योंकि जिन्होंने आपका मई जून में फॉर्म भरा होगा वीडियो का, वो ही बैठ सकते हैं और साथ ही उनके पास ट्रिपल सी होना अनिवार्य है। तो यही दोस्तों आपको जानकारी देनी थी। अब देखिए बच्चों का सवाल ये आता है कि सर इसमें साढ़े चौदह लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था, लेकिन साढ़े नौ लाख बच्चों ने पेपर दिया था, कि हमने पेपर नहीं दिया था लेकिन हमारा एडमिट कार्ड जारी हुआ था, तो हमको बैठने का मौका मिलेगा नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट बैठने का मौका मिलेगा। अगर उस समय आपका एडमिट कार्ड जारी किया गया था, चाहे आपने पेपर दिया हो ना दिया हो, तो उन सभी बच्चों को एग्जाम बैठने का आपको मौका दिया जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर आपको कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो।